शर्माजी यह दर दिया गुस्सा और आपने भी बहुत सारे सवाल उठा दिया लेकिन आपको लगता है कि वो बीच में कुई ऐसी कड़ी है किसान सरकार के बीच में जो गड़बड कर रही है या यह सीधा सीधा गही ना गही नियत पर सवाल है कि हमें समयना पहले यह है कि जो एकनॉमिक डिजाइन है चाहे वो अमेरिका में है चाहे यॉरप में है चाहे वो भारत में जिसका पालन हो रहा है वो डिजाइन यही कहता है कि अगरी कल्चर को खतम करना है हमें यह समयना बहुत जरूरी है अब देखिए अमेरिका में किसान खतम हो चुके हैं, हाडली दो परसंट से पॉपलिशन से कम रह गए हैं, योरप में हर मिनिट में एक किसान खेती छोड़ कर जा रहा है और भारत में और चैना में ये डिवेलिपिंग कंट्रीज में अब सारा जोर है, अभी आपको याद होगा रगुराम राजन साभी खुद कहते थे कि सबसे बड़ा रिफॉर्म भारत में तब होगा जब हम खेती से लोगों को निकाल कर शेहर में ला सकते हैं क्योंकि शेहर में दिहारी मजदूर की जरूरत है ये हमें समयना है, ये एकनॉमिक पॉलिसी का डिजाइन है अगर आप नेशनल स्किल पॉलिसी का डॉकुमेंट देखें तो उसमें लिखा हुआ है कि 57 परसंट से हमें परे तो उन्हें 18 परसंट कहा था 18 परसंट पर हम गौं की जो एग्रिकल्चर की जो पॉपुलिशन उस पर लिए आएंगे फिर नोने कहा 33 परसंट प्याब आगे हैं 57 से 38 परसंट कर देंगे वो 2022 तर यानि यह सोची समझी रणनीती का एक हिस्सा है कि किसानों को खेती से बेदखल करना है शेरों में लेके आ रहा है यह हमें जानना बहुत जरूरी है जब यह जान जाते हैं तो उसके लिए जो पूरा एकनॉमिक धांचा बना जाता है अब जैसे बताया आपने पहले कि देखिए क्राइक काईसिस है इतने सालों से किसान को इंकम नहीं मिल रही है जब हम दूसरे सेक्शन को देखते हैं मैं इसका उधारन देता हूँ सिंपल सा 1970 में गेहूं का दाम 76 रुपे प्रतिक कुइंटल था जो 2015 में उसी दुरान मैंने बाकी सेक्शन आफ दे सुसाइटी का हाल देखा उनका क्या हुआ इंकम का मैं सिरफ बेसिक पे और डिये ले रहा हूँ उसी दुरान में 45 साल के पिरिड में सरकारी मुलाजिम की जो बेसिक पे और डिये है वो 120 से 150 गुना बढ़ गया और जो स्कूल टीचर्स की जो तनका बढ़ी है उस दुरान में वो 280 से 320 गुना बढ़ गई और जो कॉलेज के युनिवरस्टी परफेसर्स हैं उनकी तनका 150 से 170 गुना बढ़ी है उस 45 साल के पिरिड में किसान की जो इंकम है जो गेहूं के दाम से या धान के दाम से आप ना पेंगे वो 19 गुना बढ़ती है अगर ये जितने सरकारी मुलाजमों की भी अगर इंकम 19 गुना बढ़ी होती है के नौकरी छोड़ चुके होते आज तक प्राबलम ये है कि किसान का हक क्या बनता है अगर हम 45 साल के बाद जब उसको 1450 गुना भी उसकी इंकम बाकी इंकम पैरिटी के नौम से चलता हूँ तो उनकी इंकम जो है या उनका मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो 7600 रुपे प्रतिक कुंटल बनता था ये उनका हक है 7600 रुपे कुंटल बनता था उनको मिला 1450 रुपे फिर ये कहा जाता है साब ये पैसा कहां से आएगा कभी आपने पूछा जब कॉर्पेट को पैसा दिया जता है कहां से आएगा कभी आपने पूछा सात्मा वेतना योग का पैसा कहां से आएगा, सात्मा वेतना योग जब सारे देश में फलाया जाएगा, अभी तो सिर्फ सेंट्रल गर्मेंट का है, तो क्रेडिट सुिस्स बैंक की स्टेडी कहती है, चार लाक असी हजार कोड रुपया हर साल एडिशनल खर्चा होगा, किसी ने नहीं पूछा कि पैसा कहां से आएगा, किसी ने निकाहा कि फिस्कल डेफिसिर बढ़ जाएगा, आप किसान को दो लाक रुपय देजी, तो लाक किरोड रुपय अनौंस कर दीजिए, साल का देंगे, हाहा कार मज जाएगा इस देश में, अरे ये लोग डिजर्व नहीं करते हैं, ये सारा कुछ होगा, फिस्कल डेफिसिर बढ़ जाएगा, लेकिन इंप्लॉईज के लिए किसी ने कहा, फिस्कल डेफिसिर बढ़ जाएगा, ये सारी एकनॉमिक नीतियां हमें जानने की जूरता है, ये किस तरे किसे डिजाइन बनाया ग जब आपका इंकम मिलती है, सातन बेतन आयोग मिलता है, या किसी को भी अपनी इंकम मिलती है, तो क्या कभी किसी ने सुनच सोचा है कभी किसान को कभी हाउस रेंट मिला हो, कभी एजुकेशन रेंट मिला हो, कभी हेल्थ अलाउंस मिला हो, कभी बच्चों के लिए मेडिकल दोने के लिए और वो लड़़ऑ कर रहा हूं कि यदिन कोड़ एक पास कपड़े हैं को कब आपने सुनाइ कर गया है कि किसान के कपड़े के लिए 20,000 रपै भी उसमें एड़ किया गया हो मिनीमम सपोर्ट प्राइस में क्या करते हैं हम जो उसकी लागत लगते ही है और फैमिली लेबर जो लगती है उसको जोड लेते हैं बस ये ही और अभी तो employees के लिए 108 allowances भी होते हैं अभी तो तनखा और DA के बाद 108 allowances मिलते हैं जिस पी सज़न को 108 allowances मिलते हैं उसको तनखा की क्या जोडता है मुझे ये बता दीजिए ने बच्चे निपालने हैं? हम यह क्यों मानके चलते हैं कि किसान तो हमारे देश के ओपर बोज है, इसके ओपर हम दान कर रहे हैं, आप दान नहीं कर रहे हैं, आप उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, आप किसान को मिचोड रहे हैं और उसी के साद आपकी अर्तवेवस्ता चलती है यह अरत्विवस्ता के जब तक हम ढांचे को नहीं देखेंगे हमें समझ नहीं आएगा कि किसान को मार इतने सालों से क्यों पड़ रही है